आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ प्राचीन कार में मंदिरों का उपयोग पतिक के विश्राम ग्रेक के रूप में होता था तुर्सी का पौदा मंदिर के बाहर उगाया जाता था क्योंकि इसमें प्यास रोपने का विश्रिश गुड़ होता है जब कुछ पतियां जीब के नीचे रखी जाय तो ठके हुवे पतिक जो पानी ढूल रहे होते हैं उनकी प्यास कम हो जाती है तुर्सी जिसका निमोल निवास भारत है सुलमी सतादी में पश्च्वी यूरूप पहुची यह माना जाता है कि यदि तुलसी के पदो का रस सहद के साथ नित लिया जाये तो स्वास्त के लिए अच्छा होता है चाय के लिए पानी उबालते समय यदि कुछ तुलसी की पतिया मिला दी जाये तो इसमें विशेश गंद और स्वात आ जाता है यह स्वास्थ के लिए लावदायक है, यह अराम भी पहुचाती है और तनाव से दूर करती है देखिए आरा प्रश्णिया क्या पूचा है, प्रश्णिया पूच रहा है कि शहर्द और दूसी का मिश्रण है अब आईए यहाँ पे विकल्प में, पहला विकल्प में आदिया हुआ कि स्वास्त के लिए अहितकारी है, दूसरा है स्वास्त के लिए हितकारी, तीसरा है हमारे लिए थोड़ा सा हानिकारक है और स्वास्त के लिए थोड़ा सा लावकारी है अब आइए यहां पे देखिए जह कहां पे इसका वॉर्डन है है देखिए यहां पे शेसाफ शाफ तोर पे गद्याज शमर लिखा हुआ है कि यह माना जाता है कि यदि तूसी के पौधे का रस साहद के साहध नित लिया जाए तो स्वास्त के लिए अच्छा होता है तो यह भी विकल्प हमारा गलत है क्योंकि स्वास्त के लिए हानिकारक नहीं स्वास्त के लिए हितकारी है विकल्प यहां पर दिया हुआ तो यह हां पर दिया होगा है क्योंकि स्वास्त के लिए अच्छा है तो यह भी विकल्प हमारा गलत होगा और स्वास्त के लिए थोड़ा सा लाबकरी होता है स्वास्त के लिए थोड़ा से लबकाई नहीं होता है ये काफी अच्छा होता है तो ये भी विकल्प हमारा गलत हो गया तो इस प्रश्ण का जो सही होतर वो है विकल्प भी स्वास्त के लिए हितकारी है इस प्रश्ण का सही होतर विकल्प भी है